Hello students, आपका chapter number first है prayer बच्चे prayer करते हैं भगवान से, वो भगवान को thanks कहना चाहते हैं और वो किस किस चीज के लिए thanks कह रहे हैं Let's read out this lesson Prayer, prayer means प्रात्ना For grass, घास के लिए and flowers and flowers and growing trees और बढ़ते हुए पेड़ों के लिए Four birds, four means होता है के लिए Four birds, पक्षियों के लिए and butterflies, तितलियों के लिए and bies और मदु मक्यों के लिए For our fathers and our mothers, हमारे माता और पिता के लिए For our sisters, हमारे बेहनों के लिए and our brothers और हमारे भाईों के लिए we thank you God कि हे भगवान हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आपने हमें इतनी सारी चीजें दी है for home घर के लिए and all the love that's there और उस प्यार के लिए जो हमारे घर में है for food भोजन के लिए we eat जिसको हम खाते हैं and clothes we wear और वो कपड़े जो हम पहनते हैं for books to read उन किताबों के लिए जिनको हम पढ़ते हैं and songs to sing और उन गानों के लिए जिनको हम गाते हैं for playmates and for everything हमारे दोस्तों के लिए जो हमारे साथ खेलते हैं और हर एक चीज के लिए everything means हर वस्तु के लिए we thank you God कि हे भगवान हम आपका धन्यवाद देती हैं